मैं मास गेनर लू मैं प्रोटीन लू क्या लू यार समझ नहीं आ रहा मुझे तो ये वीडियो आप ही के लिए है आपको मास गेनर लेना या प्रोटीन लेना है इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा आज उमें लखनव आउटलेट गोंती नगर पत्रकार पुरम सारा प्लाजा गेट नमबर तीन से आपको आना अगर आप लखनव आसपास रहते हैं और और सप्लीमेंट चाहते हैं बोड़ी बनाना चाहते हैं जैसे हमारे भी आये हुए क्या नाम भी आपका सुदानसु कहां से आया है उनना उजले से आया है जो कितना दूर परता है पांच पुट आठ इंच इनकी हाइट है और बासट इनका वेट मैंने मांस गिनर दिया मैंने मसल गेनर जो आपके सामने पूछा आपका बोडी गोल है आपका बोडी गोल है कि आप तगडे हो जाए जैसर वजन भी बड़े और मुसल साइज अगर आपके संग ऐसा को कि सिरफ वजन बढ़ता चले जाए मसल साइज कम आए यह बहुत मतलब ना के बरावर आए तो चलेगा नहीं सर नहीं चलेगा आप चाहते हैं जब आपका वेट 75 किलो हो तो आपका बाइस सोला है साड़े सोला इंच हो जी सर यहीं चाहते हो ना सुनलो यहां पर दोस्तो को अगर आपका वेट ठीक है क्योंकि देखो पांच फुट आट इंच के इसाफ से इनका वेट 70-72 के आसपास होना चाहिए और इनका 62 किलो अल्डेडी है नो डाउट इनका आट-दस किलो बजन कम है पर इतना कम नहीं है कि इनको मास गेनर लेना पड़े हां अगर इनका व को एकि Moscow साइज के साथ साथ वजन बड़े तो भाइया इनका वजन और मुस एगा पावर मसल गेनर से नाकी की मास गेनर से और नहीं प्रोटीन के सरब मसल्स इदि वजन नहीं बड़ेगाइग वो सब 213 किलो तक वजन बढ़ारे को 166 तक वजन कर देगा और मसल साइज सबस्तों ने करें सब्सक्राइब कर में उससे खुष खो चाहिए तो यह ईंच सब कर ड़ समकिल का दो धीन हो अज तो पूरा ट्रेनिंग दी हुई है आप जब पूचेंगे वाँ तो आपको सला देंगे देखो लो आप वही जो आपको मन करें मारी सला आपको जरूर मिलेगी नहीं जी आप मास गेनर मत दीजिए मुसल्स गेनर लीजिए बहुत सारे भाईया ऐसे होते हैं 45 किलो बजने कि भ आपको कम से कम साथ किलो आने तक मास गेनर लेना चाहिए पर प्रोटीन लो अगर आप और एब आप और ओरिजिनल लोर सिरफ सप्लिमेंट सिला सिलो सुदानशू कैसे लगा आपके बढ़िया लगा तो भाईया आप भियाओ सप्लिमेंट सुला और जेनून सला आपको मिले की बढ़िया को मिला और इस पिंतालीसो रुपेका यह मसल्स गेंड जी एस्टी बिल के साथ तो यह जी एस्टी बिल और यह टीशेट सेकर सप्लिमेंट सिला की तरफ से सुदानशू को गिफ्ट है जब आप और करेंगे तो आपको गिफ्ट मिलेंगे अब यहां नो डाउट भाईया ने देखें जो यह पांच सासो का टेक्स पे कर दिया है पूछना चाहूँगा क्या फरक कर ईयार भाई ने विल्गुल यार वह यार मतलब यार नश्कार पाइंट कर बायोंग्ड नश् Elliot आप क्यों के इनका अपना आप मेरे colors आपunuz सब्सक्राइब मेने सबाए तुमं Chef इन मुझे है मैंने तुम मैंने आपको दी हा देख लो मैंने इंसे पैसे लिए वह पावर लीजे आप ओरिजिनल मिलेगा सप्लीमेंट और और ऑडर करना चाहते हैं तो तरीके पहला तरीका जो बहरें अपना है ऑफ़लाइन आउट टागे इनके नस्दीक पड़ता है आपका लखनाव आउट्लेट लखनाव पड़ेगा कानपुर बढ़ेंगे कानपुर सारनपुर करो लुद्याना करो जैपूर करो गुरू करो पलवल करो दिली कालकी दिली रोहनी सफजी के अउतलेट और नाम गिनात्य मैं और को भी थोड़ा से वह जैता है यह लिस्तारी है पुरी जहांगे आउपलेट समा देखो बॉर जल्दी आउटलेट अपनों जा रहा है अब अगर तुमने नहीं बताया अगला आउटलेट कहां उपन जा रहा है फिर तो यह पक्का जान जाएंगी तुम्हेर अपने हाद भी हो जिसर कानपूर अपनने जा रहा है और भी हार पटना में अगला आउटलेट अपनों ने यह जा रहा है छलो कम सब्सक्राइब एक तो सजी सवाल का जबाब दिया तो अपने अगले लेने के दो तरीके हैं सुदान्शू को पता दूं आपको पता दूं पहला तरीका कि मुझे वजन बढ़ा आधा चम्मच इसके अंदर जो चम्मच है वो आधा चम्मच दूद में डालके साथ में दो बनाना जिम करने के बाद ठीक है फिर उसके बाद यह आपको आधा चम्मच दूद में डालके आप सुबह जाते हैं जिम शाम को शाम को जाते हैं तो आदा चमच दूद में डालके दो केले के साथ में शाम को ले लिया आदा चमच दूद में डालके साथ में दो केले ड्राइफ रूट्स के साथ में सुभा ले लिया उसके बाद में आदा चमच लंच करने के दो घंटे बाद दूद में डालके साथ में द बढ़ेगा बहाना इसका लगेगा तो समझ रहे हो ना साइकलोजिकल भी काम करते हैं सप्लीमेंट्स आपने एकसर देखा भी होगा कि जब मतलब जो है आप प्रोटीन सप्लीमेंट्स लेते हैं तो आपको लगता है कि हायर आप बोडी बन गई है जब कि को दो तीन दिन में क चम्मच एकसराइस करने के बाद में पानी में साथ में दो केले और आदा चम्मच स्टिल सुभा लेना है आपको दूद में साथ में ड्राइफ फूट सो दो केले लेना डेर चम्मच ही है पर लेने का तरीका बदल गया समझ गए और साइकलोजिकल बेनिफट करेगा अगर दिन में कोई बंदा दो केले और दूद आदा लीटर दूद दिन में तीन वार ले तो बढ़ेगा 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 साथ वैसी बढ़ जाएगा इसका बाहना हो जाएगा तो यह चीज समझे आप तो सब्लीवार मुलाकात हो रहां जहां पर आउटलेट नस्दीक न